नमस्कार मित्रों, पंडित अखिल शुक्ल यूट्यूब के माध्यम से मैं ये जो वनस्पति दिखा रहा हूँ आपको, ये बड़े काम की है, देख लीजिए इसको ध्यान से। इसके पुष्प देखिए, ये बैंगनी कलर के छोटे छोटे पुष्प और इस तरह से छोटी पत्ती रहेगी। इस समय खूब उगी हुई है सड़क के किनारे और ये इसकी जो डंडी ऐसी चपटी रहेगी, ये ध्यान रखिए, डंडी इसकी चपटी रहेगी। पुष्प बहुत छोटा सा ऐसा बैंगनी कलर का ऊपर रहेगा और ये इस तरह से ये ज़मीन के ऊपर उगी रहेगी। ये देखिए, ये ऊपर का भाग है, ये इसके डंडी है नीचे की, ये इसकी पत्तियां हैं, ये इसके पुष्प हैं। खूब कचरे के जैसी मिलेगी आपको ये। परंतु मित्रों ये है कागजंघा। कागजंघा इसलिए इसका नाम है कि कौए की जांग के जैसी इसकी बनावट होती है, इसलिए इसका नाम है कागजंघा। ये मित्रों बहुत काम की वनौषधि है। है ये कचरा सड़क के किनारे पर ये काम की औषधि है। इसमें एक विशेष गुण ये होता है कि ये शहर आपके शरीर के जहर को बाहर निकालने में सामर्थ्यवान है। ये ठंडी होती है और दिमाग में जिसके गर्मी रहती है, आजकल जो कंप्यूटर का उपयोग बच्चे बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, रात को जिनको नींद नहीं आती है, हम जो नींद लाने वाला चूर्ण बनाते हैं, दिमाग को शांति बनाने वाला चूर्ण बनाते हैं, बालों का जो तेल बनाते हैं, उसमें सब में इसका इस्तेमाल हम करते हैं। तो दिमाग की गर्मी को शांत करती है, तलुए की जलन को शांत करती है, पेट की हीट को शांत करती है। जितनी भी ठंडी औषधियाँ हैं वो शरीर में जो रक्त पित्त बढ़ जाता है, रक्त पित्त कोई साधारण बीमारी नहीं है और एलोपैथ में इसका इलाज नहीं है, आयुर्वेद में ही इसका इलाज है। वो रक्त पित्त जब हमारे रक्त में चला जाता है, पित्त जब बढ़ के रक्त में चला जाता है, तो आपको एसिडिटी, खट्टी डकार, जी घबराना, आपके हार्ट बीट को बढ़ा देना, हार्ट की बढ़ा देना, हार्ट को हार्ट बीट बढ़ जाती है, घबराहट जल्दी होती है, एंजाइटा जिन एंजाइटी जिनको रोग होता है, छोटी छोटी बात में जो घबरा जाते हैं, उसमें इस औषधि का <clears throat> प्रयोग होता है। साथ ही साथ शरीर के अंदर जितने भी विष हैं, विष को निकालने में सामर्थ्यवान। इसको जड़ सहित ले आइए, कूट पीस के धो के बढ़िया पाउडर बना लीजिए। शंखपुष्पी ब्राह्मी के साथ <clears throat> अगर इसमें आप सिपरा बूटी भी मिला दें तो बहुत काम की वनौषधि तैयार होती है। जो हम चूर्ण बनाते हैं दिमाग का, उसमें सब चीज़ों का प्रयोग करते हैं। और जो हमारा <clears throat> आंजन बनता है या हमारा मालकांगनी कल्प बनता है, उसमें भी हम इसका प्रयोग करते हैं। ये न्यूरॉन्स को बढ़ाने वाली औषधि है। जिनकी मंदबुद्धिता हो, सोचने समझने में घबरा जाते हों, थोड़ी सी मुसीबत में घबरा जाते हों, उसमें ये वन औषधि आशातीत लाभ प्रतीत करती है। ये देख लीजिए मित्रों, इसमें मेरा मोबाइल नंबर दिया हुआ है। ये कागजंगा औषधि है। पारद को का शोधन, क्योंकि ये शरीर का शोधन कर देती है, शरीर के विष निकाल देती है। इस तरह से पारद के शोधन में भी ये उपयोगी है। पारद के अंदर जो विष होते हैं, लेड होता है, आयरन होता है, कापर होता है, सिलिका होता है, उस सबको ये अगर इसके रस में मर्दन, इसका रस बहुत कम निकलता है, इसके रस में मर्दन कर दिया जाए तो बहुत सारे निर्विष कर देती है पारद को। जैसे शरीर को निर्विष करती है, वैसे पारद को निर्विष करती है। फिर औषधि बद्ध में हम उस पारद को काम में लेते हैं। मैंने आपको कई औषधियाँ जो बताई हैं पारद में, इकसठ, उसमें एक औषधि ये भी है। ये देखिए कितने बहुत खूबसूरत पुष्प होता है इसका। कागजंगा बहुत पुरातन काल से हमारे आयुर्वेद में उपयोग होती आई है। तो नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल, मेरा मोबाइल नंबर है ही, हमारा ये जय महाकाल आयुर्वेद है। हम इसका औषधि का स्वयं लाके हर चूर्ण में इसका ज़रूर प्रयोग करते हैं, ताकि हर आज के ज़माने में जो आपके शरीर में यूरिया है, खून में लेड है, जो चावल आप पॉलिश वाला, दाल पॉलिश वाले खाते हैं, वो जो चमक के प्रभाव में आप आ जाते हैं, वो लेड से पॉलिश होता है। वो जब लेड है वो जीवन को शांत अशांत कर देता है, खून को गर्मी दे देता है और दिमाग को विचलित करता है। जहर है वो, उसको शरीर से बाहर निकाल कर हमारे शरीर को शुद्ध करके और शांत करता है, दीर्घ आयु बनाता है हमारे शरीर को, लीवर को अच्छा करेगा, किडनी को अच्छा करेगा। ये इतने काम की वनौषधि है मित्रों। नमस्कार मित्रों।